बूर्णिंग योड़ीबडी मैं सभी कास सवगत करता हूँ फिजिस गान मुकेशनेंग चैनल पर आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टन्स होने वाला है यह हार स्टुडन्ट जो फिजिक्स पढ़ना चाहता है यह वीडियो देख सकता है फिर वो कोई भी क्लास में हो सकता 8, 9, 10, 11, 12 में हो सकता है BAC, MSC कुछ भी कर रहा हो वो भी स्टुडन्ट देख सकते है और जो स्टुडन्ट EMPC, UPC और दर कुछ एक्जाम देना चाहते है उनके लिए भी फिजिस के कुछ सवाल होते है उनके लिए सभी के लिए आज का वीडियो है आज वीडियो में हम लो कि फिजिस को कैसे अंडर्स्टेंडिंग कर सकते हम लोग क्योंकि मुझे आज मेरा नियर अबूठली सफर रहा चुका है एक लाग 20,000 स्टुडन्ट मेरे साथ पढ़ चुके है और उनका इंट्रेक्शन होते रहता है उनके कॉमेंट्स आते रहते है वाट्स अप टेलिग् करना उन्यटोप पर और इस यूटुप पर काम करते समय मुझे एक सबसे मेन प्रॉबलम एक स्टुडन की मतलब फेस करते हैं वो करते हैं कि फिजिक्स उनको समझ में नहीं आता है तो इसका रिजन क्या हो सकता है इसका अनलेसिस क्या किया जाए तो इसके उपर आज बहु को ज्यादा शेयर करें ताकि सभी को आज की वीडियो के माध्यम से मैं कुछ नौलिद देना चाहता हूं फिजिस को कैसे पढ़ा जा सकता है अब कुछ श्टुडेंट रहते हैं मुझे पूछते हैं कि सर मुझे CET, NEET, JEE जैसे एक्जम हो औलुम्पियर हो या ओधर कोई NTC, MTC बहुत सरे एक्जम से इन एक्जम में फिजिक्स में उनको बुक्स तो पूरी याद होती है फार्मुले पूरे याद होते हैं, learn किये वाले रहते हैं, कुछ definition हो सकते है, statement हो सकते है, कुछ application हो सकते है, कुछ laws हो सकते है, रट्टा मारा वाला रहता है क्या इसका फाइदा होगा सर हम लोगों को, तो मेरा answer होगा बच्चो, ऐसा होता नहीं है दूसरी बात, कुछ student कहते हैं कि सर, मुझे ये books पूरी की पूरी याद है, फार्मुले भी रट्टा मार चुका हूँ मैं या derivation में मैंने 10 बार लिखके देखे है, numerical भी बहुत सारे solve करता हूँ लेकिन books में जितने उतने, लेकिन बाहर का कोई numerical आता है, या कुछ MCQs आप लोग solve करते हैं तो उस MCQs से आप लोग लटक जाते हो, मतलब उसको solve नहीं कर सकते हैं तो क्या इसके लिए क्या कोई प्लान है आपके पास, या क्या किया जाय सर कि इस physics को हम लोग समझ पाए Actually, आपको पता है कि physics की जो defined बनी जाती है, उसको मराटी में हम लोग या भहुतिक शास्त्र बोलते हैं हजारों example cross करते हैं, लेकिन हम लोगों को पता ही नहीं है कि इसको यह physics है और हम लोग यह physics कर रहे हैं मैं कुछ example के तोर पे आप लोगों को ज्यान देना चाहता हूं, उसमें आपको समझाना चाहता हूं कि हर आदेमी आज कल two wheeler गाड़ी जो है या four wheeler जो भी गाड़ी है हर लोग चलाते हैं, तो गाड़ी को speed होती है, तो गाड़ी की जो speed होती है, speed हम लोग change करते है, speed change करना तो उसी को हम लोग कहते है acceleration, अब वो कौन change करता है speed, तो गाड़ी का अपना accelerated होता student, तो इस example से वो physics में एक बात है, कि देखो maths और physics, देखो maths में भी maths होता है, physics में भी maths होता है, लेकिन maths, physics में जो maths होती है, उसका महत्व होता है, वो कुछ आपको देना चाहता है, कुछ knowledge देना चाहता है, हर चीज़ का knowledge होता है, जैसे कि हम लोग accelerations को physics में ऐसा लिखते है, dv by dt मतला speed change करना इसी को acceleration कहते है, लेकिन गाड़ी का जो accelerated होता student, वो accelerated, देखो speed को बदलता है, इसलिए उसका नाम accelerated है, दुनिया में कभी नहीं भूलोगे कि acceleration की जो define है, वो velocity change करनी है, speed को रफ्तार जो आपकी वो कम हो सकती है, जादा हो सकती है, इन बातों पर दान रख सकते है, अब वो है आपका force, है ना, mass into acceleration, मतलब force है, इसलिए acceleration हो रहा है, mass थो हमारा करीब करीब ओ constant ही होता है, ठीक है, speed of the light में थोड़ा सा mass change हो सकता है, लेकिन हमारे यहाँ पे हम लोग जो daily light में देखते है, यह constant है, मतलब force acceleration को तयार कर रहा है, गाड़ी को हम लोग force लगाते, तो क्यों बताना पड़ रहे है, क्या reason है, तो मैं यह बताना चाहता हूँ, कि आप लोग जब भी physics कर रहे हो, आपने environment में, आपने घरों में, आपने जो भी आजू बाजू, जो भी चीज़े है, उन सभी चीज़ों में आप लोगों को physics लगवानी है, उसके example करके देखना है, प्राक्टिकल करके देखना है, तो ही बच्चों आप लोग यह चीज़े पड़ पाओगे, अब हम लोग नहीं क्या, liquid की viscosity के बारे में प्राक्टिकल करवा सकते हैं, कैसे कि एक bottle में आप लोगों को पानी लेना है, और एक bottle में आप लोगों को क्या करना है, एक oil लेना है, तो ओ जो है, ओ लेना, दोनों डालो, देखो, आप लोगों कोई ना, पानी में turbulence flow, turbulence flow मतलब क्या होता है, बाड़ा आना, नदी में बाड़ा आना, जैसे ऐसे बाड़ा है, जैसे पार्टिकल नीचे उपर होते है, तो turbulence flow हो गया, समझे, विसकोसिटी किसकी जादा है, जैसे हानी बीज उसकी viscosity जादा है, गाड़ापन बोलते हैं हम लोग, तो जब तक आप लोग अगर physics पढ़ना चाहते हो, तब मैं ये बोलना चाहता हो, आप लोगों को कुछ ये प्लान देना चाहता हो, कि physics को कैसे समझे, कैसे understand करे, ये बहुत important चीज है, जैसे कि, आप लोग को पढ़ रहे हैं, सर, हम लोगों को पूरी define याद है, कोई फाइदा नहीं है, लेकिन इस define के साथ, या आप लोग applications पढ़ रहे हो, या statement पढ़ रहे हो, या lots पढ़ रहे हो, तो उसके साथ में, कोई ना कोई, किसी के साथ, आपको relation लगाना पढ़ेगा, उसके example आपको देख आपको definition learn होके, या आपको laws पता होने से, आपको formulas पता होने से, आप कोई भी exam crack नहीं कर सकते, रट्टा मारना एक अलग बात है, रट्टा मारना student एक अलग बात होती है, लेकिन जिसमें हम involved होके कर रहे हैं, ठीक है, जैसे किसी ने बता दिया, कि आप हमारे यहाँ पे महरा question में, ज्यादा से ज्यादा student यहाँ पे खेती देखते होगे, है ना, हर अदमी देखता है खेती, खेती में, मैं बोल दूँ कि हाँ ऐसा है, और जो कर रहा है खेती, जो action है, तो उनको सब कुछ चीज़े पता रहीती है, उसको भले knowledge नहीं होता है, student, मतलब उसको पता नही में, हर example के साथ आपको जोड़ना पड़ेगा, जो example आपके life में कभी ना कभी क्या हो, तो ही फाइदा है, नहीं तो कोई फाइदा इस फिजिस का पढ़ने से नहीं होता है, मतलब अब रही बात, कुछ बच्चे numerical से बहुत डरते है, अब यह numerical ऐसा क्यों होता है, क्या reason है, तो आप लोगों को feeling आना बहुत जोरी है, क्या आना जोरी है, feeling आना बहुत जोरी है, जैसी कि मैं हमेशा बहुत सरे student को बताता हूँ, कि यार कोई एक student है और ये goal घुम रहा है इसे, ठीक है, या जुले पे बेठा है, और वो जुला इसे goal घुम रहा है इसे, अब जुले पिटल फुर्स बोला जाता है लेकिन यहीं स्टुडंट अगर यहां पर आके बेठे यहां पर बेठ गया हो तो उसको लगे जा यार मुझे कोई यहां बाहर खेश रहा है तो यहां पर जो फॉर्स थी वो थी हमारी कौनसी सेंटर की तरफी इसलिए सेंट्री पिटल फॉर्स होती है और यहां जो होती है वो होती है सेंट्री फिगल फॉर्स मतलब मुझे क्या बताना है मुझे यहां पर समझ में आ रहा है कि आप कोन से फ्रेम में हो आप कहां बेठ वाले मतलब physics है की है लेकिन आप कहां हो इसको भी बहुत सारा importance होता है आप यहां पे अगर inertial frame और non inertial frame में हो तो इसके उपर depend होता है यहाँ है मतलब inertial frame है यहाँ बेटोगे तो आपका motion होगा motion होगा मतलब acceleration होगा इसको non inertial frame बोलते हैं मतलब मुझे यह student सभी को यही message देना है आप लोगों को physics पढ़ते समय आप कहा हों की चीजों को consider कर रहे नहीं कर रहे इसको पर भी depend होता है मतलब कभी-कभी हाँ चीज भी consider नहीं कर सकते मैं example बताता हूँ हम लोग oscillation chapter पढ़ते हैं और यहाँ पर जो spring होती है यहाँ spring में यहाँ पर हम लोग कोई mass बानते हैं इसको इधर लेके जाते हैं एक बार तो यह compress होता है इधर तो यहाँ पर जो friction force है उसको zero मानना पड़ता है तो यह चीज़े आप लोगों को किसी चीज़े को उचलना भी नहीं पड़ता है मतलब क्या कोई बच्च बच्च बोलते हैं यहाँ फ्रिक्शन का आगा है यहाँ पर फ्रिक्शन क्यों नहीं लगा है सरणे तो उस चीज़ों पर consider भी करना पड़ता है मतलब मुझे यह बताना है श्टूटन्ट जब तक आपने लाइब में उसको पूरा देखो मैस कर रहे हैं बस यह formula लगा है integration derivative technometric लगा sin square theta plus cos square theta is equal to 1 पता नहीं बच्चों को क्यों लगा है ठीक है formula था लगाया किसी ने पूछा है क्यों लगा है नहीं लेकिन physics में हर formula का मतलब होता है उसका एक meaning होता है उसका एक proper इस चीज़ों से हम लोगों को बहुत लेना देना होता है मेरी बात तो समझ में रहे है हर formula में हर चीज में देखो हम लोग neutrons ला पढ़ते f is directly proportional to the change in momentum ठीक है force लगाने से momentum होता है जैसे कि यहाँ पर particle इसको force लगा तो इसका momentum होने लगता है इसी से हम लोगों को formula मिला f is equal to yummy सही है तो यह acceleration हो रहा है force के कारण cause के acceleration होने का force है तो यह equation आपको चिलना चिलना के कुछ कहना चाहता है बोलना चाहता है आपको knowledge देना चाहता है कुछ example देना चाहता है आपके life के साथ वो खिलना चाहता है क्या आप लोग इस चीज को समझ पा रहे हो तभी आगे जाओ बच्चे क्या करते है बस यह physical dm a formula आ गया कहां से आ गया क्यों आ गया क्या reason है कभी पूछते हैं क्या आप उसके लिए behind reason क्या है यह जो Newton's law कहां लागू कर सकते है कहां लागू नहीं कर सकते है है ना जैसे कि हम लोग third Newton's law पढ़ते है your reaction is equal and opposite reaction तो contact of force रहा तो लागू होता है क्या non contact of force है तो यह formula लगा सकते है क्या या नहीं लगा सकते है इन चीजों पर सोचना बहुत ज़रू है हम लोग जैसे कि मुझे बोलना है physics क्या चीज है physics के लिए बहुत कर रहो है जैसे chemistry, biology, math, physics भी जैसे कि 11th 12 को पढ़ा तो 14 chapter है 11th में 12th में आप लोगों को जो chapter से 16 है तो student 16 chapter के लिए इतना समय क्यों दिया गया है actually दोनों मिला के हम लोग पकड़ते है 30 chapter दिवा ले 30 chapters है 11th 12 के लिए actually इसके लिए कितने दिन है पकड़ते कंसिडर कर रहे है हम लोग साथ से दिन पकड़ेंगे ठीक है कि दो साले जादा है लेकिन मैं पकड़ाओ 700 दिन क्या है 30 chapter करने के लिए 700 दिन लगते है नहीं तो इतनी नर्ना समय देने का रिजन क्या हो सकता है इन बातों पे समझने आपको इतनी दिन इसलिए दिये है अगर हम लोग इसको 30 से डिवाइड भी करते है है ना तो 7-2 जा मैं करिब-करिब पकड़ाओ मैं कोई यह approximation है यह होगे 10 है ना 20 जा 20 डेज पकड़ेंगे चलो कम ज्यादा पकड़ रहे है हम लोग 20 डेज है 20 डेज में सोचा जाए एक चक्टर को पढ़ना है Begin के 25-30 pages होते है क्या हम लोग नहीं पढ़ सकते इसका reason ही है student कि इस चीजों पे जब भी हम लोग कोई जैसी कि हम लोगों ने आज ले लिया Newton's law Newton's law Newton's law 3 Newton's law है क्या 3 Newton's law Only statement याद होने से कोई फाइदा नहीं है मतलब मैं जब भी हमारे पास 10-11-12 के लिए student आते इंट्रू लेता हूं मैं उनका तो इंट्रू लेने के बाद मुझे student answer देते Newton's law बताओ फटाख से बोल देते इतने जह से बोलते इतना confidence होता है उनके पास लेकिन मैं कुछ example डाल देता हूं कुछ चीज उसके अंदर add करता हूं तब वो confused होते हैं उनको लगता है कि यह तो आमने पढ़ा ही नहीं आप लोगों को यह जब Newton's law कर रहे है पहले लाई यह अब्जेक्ट इस श्टेट अपरेश्ट और उनिफ़मोशन अन्लेस अंदर अन्बैनेस फोर्स यह दूसरा लाओ यह फिस इकॉल टू यह में कहां से आ गया तिसरा लाओ यह एक्शन इस इकॉल एन अपोजिट रेक्शन लेकिन यह contact force है क्या यह non contact force है क्या क्यूं इसको इस्तमाल किया जा रहा है कहां लगा सकते और कहां नहीं लगा सकते यह भी एक important चीज है तो ऐसे चीज़ों के उपर आप लोगों को मुझे लगता है कि नेट पे जाके भी आप लोग सर्च कर सकते यह law क्यूं इसकी आ जाता है क्या मातव है किसलिए इस law को खोजा गया है यह law आज भी क्यूं चल रहे है क्या हमारे ब्रह्माण में इसके बाद में भी कुछ लोग नहीं आएगे और उन्हेंने कुछ अलग तरीक से कुछ निकाला होगा लेकिन इस law को क्यूं होल्ड करके रखा है तो इन बातों पर जो स्टुडेंट सोचेंगे जो करेंगे वही बच्चों फिजिक्स की यह फिजिस को अंडरस्टांड कैसे करें यह इसकी मेथर्स होगी मुझे लगता है कि कुछ बच्चे जो कर रहे हैं फिजिक्स में सो आउट आप सो मार्क उसको मैं इंपोर्टन्स नहीं देता हूँ ऐसे स्टुडेंट को भी इंपोर्टन्स नहीं देता हूँ मुझे वोज स्टुडेंट चाहिए जो की देखो निट जे डबली ऐसे एक्जाम क्यों कर पाते हैं हमारे बच्चे उसका रीजन है देखो लाखो स्टुडेंट एक्जम देते हूँ लाखो में से कुछ गिने चुने स्टुडेंट क्यों सलेक्ट होते हैं इसका रीजन है कि वो प्रॉपरली कोई चीज को समझ नहीं पायते हैं जब तक समझ नहीं पाएंगे जब तक उस चीज को अंड़नस्टैंडंदिंग नहीं कर पाएंगे जब तक वह अपने सरॉंडिंग में ये लाख तहां लागो होता है लोय आद होने से फर्वार्मूले याद होने से हम लोग कोई भी exam crack नहीं कर सकते, यह मेला पहला sentence है, और अभी भी वही बोलड़ाओ, अगर आपको लगता है कि सही में, कि मैं इसको understand करना चाहता हूँ, तो हर चीज के उपर आपको तो तीन लगा है, तीन लगा पहले देखके, पढ़ना है, पढ़ने के बाद उसको समझ लो, वीडियो बना के रखे यूटूब पे, वो देखो, अगर वो देखने से भी आपको समझ में आता है, तो गुगल पे सर्च करो, कि यार पहला लगा होता है, कहा अप्लिकेशन है, क से रिमेंबर करने के लिए कुछ आइडिया फाइंड करना पड़ेगी, तब तक ये लोग अच्छी तरी से बनते नहीं है, तो ये, देखो, मैं आप लोगों को वाइस लाओ, है ना, चार्ज लाओ, चार्ज लाओ का एक्जामपल देता हो, टेम्परेचर डाइरेक्ली प् ये आपको पता है कि वहाँ पे प्रेशर है, वैलूम, है ना, प्रेशर बढ़ा दिया, वैलूम कर्म कर दिया, ग्या सिलेंडर जो होता है अपना आरे गर में, सिलेंडर का एक्जामपल दिया, ऐसे बहुत सरे एक्जामपल, मैं प्रेशर कुकर का भी एक्जाम देता हूं, है ना बहुत सरे एक्जमपल देते रहता हूं जैसे कि यहां पर इंवर्मेंट में अगर इस एक्जमपल के साथ आप लोग अपने लाइप में जितने भी एक्जमपल है उतने दोगे मैं शुरा एंशॉड बलूँगा बच्चो आपने लाइप में फीजिक्स आभी नहीं ताकि ऐसी वीडियो बनाने में मुझे इंट्रेस है और और भी कुछ श्टड़ी रही कुछ लॉग को कैसे याद करना है कुछ चीजों को कैसे याद रख सकते है इसके उपर भी में मैं वीडियो लाते रहूंगा तब तक बाय करता हूँ शेर करना लाइक करना नियू यहा पर सब्सक्राइब भी करना है जो थैंक यू अन बेस्ट लुक फार युवा स्टड़िया और फूचर प्लाइब